हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, मैं Deepa Verma Abhipsa education for excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम अपने एग्जाम सीरीज में हैं और क्या कर रहे हैं, मार्च मिशन की ओर निकल चुके हैं, जिसमें अभी तक मैं आपको samajik vigyan पढ़ाई थी। तो आज से बच्चों मैं आपके physics को भी डील करूंगी, जो आपके class tenth science के अंतर्गत physics का पार्ट है उसको मैं डील करने वाली हूँ। ठीक है, तो इसमें मैं आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं या आ सकते हैं और उसके कॉन्सेप्ट को बताते चलूंगी। ठीक है बच्चों, तो इसमें मैं सिर्फ क्वेश्चन को नहीं, आपके उसका कॉन्सेप्ट हो चुके, क्योंकि physics science ऐसा है जब तक आप उसके कॉन्सेप्ट को नहीं समझोगे तो आप लिख नहीं पाओगे। ठीक है, तो चलो हम अपने physics को देरी ना करते हुए जल्दी से स्टार्ट करते हैं और आपको एक एक मैं चीजें कॉन्सेप्ट को समझाती रहती हूँ। ठीक है, चलो हमारा ये क्या है, इकाई पांच है physics का। ठीक है, किसका, bhautiki के अंतर्गत इकाई पांच। ठीक है, जिसमें प्रकाश के परावर्तन एवं अपवर्तन, जिसमें आपका एक है समतल सतह से, एक क्या है गोलीय सतह से। ठीक है, तो आज के लेक्चर में हम समतल सतह से जितने भी कॉन्सेप्ट होंगे उसको समझेंगे। समतल सतह में क्या है हमारा, क्या है परावर्तन, अपवर्तन, क्रांतिक कोण, इन सब चीजों को समझेंगे। तो आप जब इन चीजों को समझोगे तो फिर क्या है, गोलीय दर्पण में हम प्रतिबिंब की रचना पे जा पाएंगे। ठीक है, तो इस लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं, समतल सतह से जितने भी हम कॉन्सेप्ट हैं उसको देखेंगे। ठीक है, तो चलो हमारा क्या है, अध्याय ग्यारह, प्रकाश परावर्तन एवं सम अपवर्तन, परावर्तन अपवर्तन समतल सतह से। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर। ठीक है, प्रकाश के परावर्तन को देखो, अगर मैं यहाँ पे परावर्तन के समझाऊं तो क्या है, परावर्तन के नियम पढ़ने हैं आपको। ठीक है, दर्पण पे क्या है, समतल दर्पण पे, गोलीय दर्पण पे और परावर्तन दर्पण पे। ठीक है, अगर समतल दर्पण पे पढ़ेंगे तो समतल दर्पण पे द्वारा प्रतिबिंब की रचना आप पढ़ेंगे, गोलीय दर्पण पे अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। ठीक है, उसके बाद क्या है, आप लेंस पढ़ते हो। ठीक है, प्रतिबिंब की रचना, वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है, आभासी प्रतिबिंब क्या होता है, प्रतिबिंब रचना के नियम जो आपको चार बार पढ़ने पड़ते हैं। ठीक है, कि अगर पहल अगर समानांतर आती है तो फोकस से होकर जाती है, फोकस से आएगी तो समांतर जाएगी, सेंटर से आती है तो वैसी वापस लौट जाती है, पी पर आती है तो क्या वैसे। तो आपको ये क्या है, चार प्रतिबिंब के नियम पढ़ेंगे। ठीक है, फिर आप रेखीय आवर्धन एम पढ़ेंगे, है ना, ये क्या होता है, एच डिवाइडेड बाई एच। ठीक है, गोलीय दर्पण पे गोलीय दर्पण में फोकस दूरी और वक्रता में संबंध, मतलब R is equal sorry F is equal to R by two, है ना, आप ये पढ़ेंगे। ठीक है, तो यही सब चीजें क्या है, ये परावर्तन में आपको पूरी पढ़नी होंगी। ठीक है, उसके बाद क्या है, आप अपवर्तन पढ़ेंगे, लेंस पढ़ेंगे। तो आज के चैप्टर में हम क्या है, समतल दर्पण पे सभी चीजें, परावर्तन अपवर्तन ये सब चीजें पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलो ये क्या बच्चों, देखो क्या दिख रहा है आपको? एक मोम दिख रहा है ना, और उसका प्रतिबिंब, ठीक है। तो ये कैसे है भाई, ये कौन सा दर्पण दिख रहा है आपको? समतल दर्पण, है ना। तो आज का पूरा कॉन्सेप्ट हमारा किस पे बेस होने वाला है? समतल दर्पण पर, ठीक है। तो ये पूरी रचना, जैसे अगर इसकी हाइट देखो, जितनी इसकी हाइट है उसकी भी हाइट यहाँ से इतनी ही दिख रही है, है ना। आप लोग तैयार होके जाते हो ना एकदम, तो चार बार आप लोग देखते हो कि एकदम अपना आईना, सुंदर दिख रही हूँ कि नहीं दिख रही हूँ, सुंदर, अरे यार स्कूल जाना है, एग्जाम है, कुछ भी हो, आप तैयार होके घर से निकलते हो ना, तो क्या दर्पण देख के निकलते हो, है ना। तो कौन सा दर्पण यूज करते हो? हमारे जो घरों में हम यूज करते हैं वो कौन सा होता है? समतल दर्पण, ठीक है। चलो, तो आप हमें अभी क्या पढ़ना है? प्रकाश का परावर्तन, अपवर्तन, प्रतिबिंब रचना, अपवर्तनांक, क्रांतिक कोण और पूर्णांतिक परावर्तन। इस चैप्टर में इतनी चीजें पढ़नी है, ठीक है बच्चों। और इसको आप बना के रख लो, लास्ट में जब चैप्टर खत्म होगा ना ये क्लास, तो उसके बाद हर के दो दो लाइन आपको अपने से खुद से लिखने होंगे, ठीक है। प्रकाश का अपवर्तन क्या है? एक माध्यम से दूसरे माध्यम। प्रकाश का परावर्तन जब किरण एक से एक ही टकराकर वापस आती है। क्रांतिक कोण सघन से विरल, ये सब चीजें छोटे छोटे दो दो लाइन में आज आपको लिखनी है, है ना। आज के तुरंत पढ़ने के बाद पूरा ये बना के रख लेना है, उसके बाद दोबारा पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। चलो, समतल सतह, समतल दर्पण से प्रकाश का परावर्तन, ठीक है। तो भाई परावर्तन, ठीक है, जैसे मैंने क्या कहा, समतल सतह, जो हम रोज अपना क्या करते देखते हैं वो सब क्या होती है? समतल सतह, ठीक है। तो समतल सतह क्या हुई भाई हमारा, इस तरीके से आईना हो गया, ठीक है। ये क्या है हमारा समतल सतह, मतलब क्या है हमारा दर्पण, ठीक है। अब इस पे कोई किरण आएगी प्रकाश की आएगी, अब इसका क्या कर दिया हमने, फिल्म इसके पीछे भाग को क्या कर दिया, पॉलिश कर दिया। पॉलिश कर दिया करके मतलब तो क्या हो गई, उससे जो ये पारदर्शी नहीं रही, पारदर्शी रहेगी तो क्या है भाई, किरण आएगी और निकल जाएगी। लेकिन ये क्या है, अब उसको हमने वहां पे अवरोधक लगा दिया, क्या कर दिया, पेंट कर दिया। तो पेंट करने से क्या हो गई, वो अवरोधक बन गई। तो क्या होगी, प्रकाश की किरण आएगी यहाँ से, यहाँ से होके क्या टकरा के वापस चले जाएगी, ठीक है। तो ये आने वाली किरण क्या कहलाती है भाई हमारी, आपतित किरण। अब ये परावर्तित हो रही है, मतलब वापस जा रही, चल भाई अपन घर जा, ते निकल। तो ये क्या हो गई, परावर्तित, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं हम लोग, इंसिडेंट रे, और इसको क्या कहते हैं, रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है। अब इनके बीच एक अभिलंब होगा, मतलब इस समतल सतह का नब्बे डिग्री, तो ये क्या होगा एंगल आई, और ये क्या होगा एंगल are, ठीक है। तो यही क्या हुआ, प्रकाश का परावर्तन, ठीक है। परावर्तन के नियम देखना है तो पहले आप परावर्तन का परिभाषा देख लो। प्रकाश किरणें जो किसी वस्तु सतह पर पड़ती है वापस प्रेषित करने का प्रक्रम क्या कहलाता है, प्रकाश का परावर्तन, ठीक है। तो प्रकाश का परावर्तन क्या हुआ भाई, यहाँ पे ये आया, टकरा के वापस चला गया। ये आने वाली किरण क्या हुई भाई, आपतित किरण और ये क्या हो गई भाई हमारी परावर्तित किरण, ठीक है। और इस पे क्या हमने बना दिया, अभिलंब, ठीक है। और आपके जो भी क्वेश्चंस आ जाए इस चैप्टर से आपको डायग्राम बनाना है मेरे बच्चों, ठीक है। तो ये क्या हो गई, परावर्तित किरण, ठीक है। तो पहला नियम क्या कहलाता है, आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब, तीनों क्या है, एक ही तल। आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों क्या है, एक ही सतह पे होंगे, पहला नियम। दूसरा नियम, साइन आई और आर इक्वल होंगे, sine I is equal angle I I is equal to angle R, ठीक है। तो पहला नियम क्या हो गया भाई, आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही सतह पर होंगे। दूसरा, angle I is equal to angle R, मतलब आपतित किरण, आपतित कोण और परावर्तित कोण क्या होंगे, समान होंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन आएगा परावर्तन के नियम लिखिए और नामांकित चित्र बनाइए, तो आपको ये चित्र बनाना होगा, इतना बना दोगे काफी है, ठीक है। प्रकाश की किरणें जो वस्तु की सतह पर पड़ती है वहां पर प्रेषित करने का प्रक्रम, टकरा के वापस जाने का प्रक्रम ही क्या कहलाता है, प्रकाश का परावर्तन। अगर इसके नियम की बात की जाए तो क्या होगा भाई, आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही सतह पर होंगे। दूसरा, परावर्तन कोण सदैव आपतन कोण के बराबर होगा। इतना लिख दोगे, डायग्राम बना दोगे, तीन मार्क्स पक्के, ठीक है। डायग्राम बनाना नहीं भूलना, ये क्वेश्चन तीन मार्क्स में आ सकता है, ठीक है। चलो आगे चलते। अब देखो ये समतल सतह है, समतल सतह मतलब हमारे घर का दर्पण है, ठीक है। तो अगर मैं अपने दर्पण अपने आप को देखूंगी तो ठीक है, मेरा ये क्या है, लेफ्ट है, इसके लिए क्या हो जाएगा, इसका लेफ्ट इसके लिए राइट हो गया, इसका राइट यहाँ पे लेफ्ट हो गया, ठीक है। ये क्या है, ऑब्जेक्ट है, ये क्या है, उसका इमेज बन रहा है ना। तो इसी को क्या कहते हैं हम लोग, समतल सतह पर प्रतिबिंब का बनना, ठीक है। ये क्या है इसका, ये आदमी खड़ा है, इसका प्रतिबिंब किस पे बन रहा है, दर्पण पर। क्या इसको छू पा रहा है क्या, नहीं। तो ये क्या हुआ, इसका आभासी प्रतिबिंब, ठीक है। तो आभासी और वास्तविक प्रतिबिंब को बताइए। तो प्रतिबिंब क्या है भाई, किसी वस्तु का परावर्तन के पश्चात जो चीजें दिखती है, है ना, दर्पण पे हमें क्या बनना, हमारा प्रतिबिंब, तो वो क्या होती है, प्रतिबिंब, ठीक है। तो प्रतिबिंब दो प्रकार के होते हैं, आभासी और वास्तविक। इसे क्या है, पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, इसे पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। ये हमेशा सीधा होता है, वास्तविक हमेशा उल्टा होता है, ठीक है। आभासी प्रतिबिंब का उदाहरण क्या होगा भाई, हमारा दर्पण पर प्रतिबिंब बनना। वास्तविक प्रतिबिंब क्या होगा भाई, जैसे हम क्या बोलते हैं ना, आ, सिनेमा देखने जाते हैं, है ना, तो वो क्या पर्दे पर बनता है, तो ये क्या होगा, वास्तविक प्रतिबिंब। तो इसका अंतर आएगा तो आपको वही बताना है, इसे पर्दे पर प्राप्त किया जा सक नहीं किया जा सकता, इसे किया जा सकता है। आभासी प्रतिबिंब सदा सीधा बनता है, वास्तविक प्रतिबिंब सदा उल्टा बनता है, ठीक है। ये हमेशा आ, इसे जिसका उदाहरण क्या होगा, आप दर्पण पर जहाँ बना प्रतिबिंब, ये क्या होगा, फिल्म में देखने जाने पर जो फिल्म दिखती है वो क्या होता है, हमारा वास्तविक प्रतिबिंब का उदाहरण होता है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से डिफरेंशिएट करना है, ठीक है।
जब मैं आपको जब हम लोग दर्पण गोली दर्पण वगैरह में जाएंगे तो इसके प्रतिबिंब बनना जब देखोगे आप लोग गोली दर्पण पे, तो आपको और अच्छे से पता चल जाएगा कि भाई आभासी प्रतिबिंब क्या होगा और वास्तविक प्रतिबिंब, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। ये इमेज फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। तो समतल दर्पण पर प्रतिबिंब कैसा बन रहा है भाई, देखो ये कैसे बन रहा है, आभासी, मतलब इसको आप छू नहीं सकते, पर्दे पर प्राप्त हो रहा है, ठीक है, सीधा बन रहा है। और क्या है, हम जैसे दर्पण पे खड़े हो जाऊं तो मैं जितनी हूँ वो ऐसी ही दिखूंगी, तो इसीलिए क्या है, वस्तु के आकार का, ठीक है। तो आभासी, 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 सीधा और वस्तु के आकार का। अगर आपको पूछा जाए समतल दर्पण पर प्रतिबिंब कैसे बनता है, तो भाई आभासी, सीधा और वस्तु के आकार का बनता है, ठीक है। चलो आगे, बहुप्रतिबिंब। जैसे देखो ये एक क्या है, एक यहाँ पे दो आईने रखे हैं, तो इसका प्रतिबिंब कितना बन रहा है, एक दो तीन, है ना। तो ये कितने डिग्री पे रखा है भाई, नब्बे डिग्री पे हो सकता है। तो इसी प्रकार क्या है, प्रतिबिंब की संख्या आपको निकालनी होती है, ठीक है। तो क्या बोला भाई, प्रतिबिंब की संख्या क्या होगी, तो क्या होगा भाई, three sixty divided by theta minus one. मतलब अगर कोई भी दर्पण कितने में रखा हुआ है भाई, थर्टी डिग्री पे, ठीक है, तो उसमें प्रतिबिंब की संख्या कितनी बनेगी, तो three sixty divided by thirty minus one, ये कटा, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, बारह ऋण एक कितना हुआ, ग्यारह। तो अगर कोई भी दो दर्पण थर्टी डिग्री पे रखते हैं तो उसमें एक वस्तु यहाँ पे रखी है, उसका कितने प्रतिबिंब बनेंगे भाई, ग्यारह प्रतिबिंब बनेंगे, ठीक है। तो अगर आपको क्वेश्चन दिया जाए कि अगर कोई दो दर्पण साठ डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री पे रखे हैं तो प्रतिबिंब की संख्या बताइए, तो आपको क्या लगाना है, प्रतिबिंब की संख्या बराबर three sixty divided by theta minus one, और उसके क्या जो भी थीटा होगा डिग्री उसको रख के आपको क्या करना है, प्रतिबिंब की संख्या निकालनी है, ठीक है बच्चों। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आगे भी प्रकाश का अपवर्तन। परावर्तन क्या था, एक सतह थी उसको पॉलिश कर दिया था तो भाई उसको वो रोक देता था, मेरे से होकर तू नहीं जा सकता, जो भी मेरे से आएगा टकराकर वापस जाएगा, ठीक है, जो भी मेरे से आएगा टकराकर वापस जाएगा, तो ये भाई परावर्तन, ठीक है। अब भाई अपवर्तन, अपवर्तन में क्या है, हम कोई एक सतह नहीं लेते, एक कोई माध्यम लेते हैं, ठीक है। जैसे वहां पे क्या हो रहा था, ये एक पॉलिश था, चीजें आएंगी टकराकर वापस जाएंगे। पर अपवर्तन में क्या होगा, ये समझ लो कांच का एक टुकड़ा है, ठीक है, प्रकाश की किरण आएगी, अब यहाँ पे कोई रोकने वाला तो नहीं है, तो क्या होगा, ये वाह इधर से निकल जाएंगे, लेकिन जिस जैसे आएंगी वैसे ही नहीं जाएंगी वो। उसमें क्या होगा, जैसे हम लोग जाते रहते थे अच्छा खासा रोड में गाड़ी चला के जा रहे हैं, उसके बाद क्या आ गया, पर कच्ची रोड आ गई, तो हमारा थोड़ा सा गाड़ी डगमगाता है, हमारी स्पीड कम होती है, है ना। तो सेम वही है, प्रकाश की प्रकाश की किरण क्या है, आ रही है, लेकिन उसको क्या हो गया, मस्त एकदम चलते हुए जा रहा था, है ना, अपने गाड़ी में चंदा चमके चम चम चीखे जो गन्ना चोर गाते गाते, उसी बीच क्या हो गया भैया, कांच आ गया, अरे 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 उसकी स्पीड कम हो गई, स्पीड कम हो गई तो क्या हो गया, थोड़ा सा अपना एकदम सीधा चल रहा था, क्या होगा, थोड़ा सा मुड़ गया। तो यही मुड़ना क्या होता है हमारा अपवर्तन, ठीक है।
परावर्तन में भैया इसको भगा देते हैं, तू आया तू निकल, चल निकल, पतली गली से निकल, जिस रास्ते आया था उसी रास्ते से जा, तो थोड़ा सा रास्ता उसी नहीं जाता भैया, वो थोड़ा सा इधर निकल जाता है। तो ये क्या होता है हमारा परावर्तन। अपवर्तन क्या होता है भैया, मस्त रोड पे जा रहे हाईवे की रोड में, सडनली गांव का आ गया पगडंडी, आपकी गाड़ी पंचर, ये वही पंचर का रूल है, आया टकराया घुस गया, ठीक है। तो जो आपकी स्पीड क्या हो गई, कम हो गई। सेम क्या हो, प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का होता है भाई, ये क्या है, विरल माध्यम है, यहाँ पे क्या है, वायु है, तो यहाँ पे कण क्या दूर होंगे, ठीक है। ये क्या सघन माध्यम है, तो इसके कण पास पास होते हैं, तो क्या होता है यहाँ पे इसकी प्रकाश की चाल अलग होती है, यहाँ पे प्रकाश की चाल अलग होती है। तो जब प्रकाश की चाल अलग होगी तो क्या होगा, यहाँ पे ये क्या होगा, प्रकाश की चाल ऐसे चल रहा है आराम से, कोई चीज से टकराया, अब क्या होगा, वो थोड़ा सा मुड़ जाएगा। तो यही क्या है, प्रकाश की किरण का एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाना क्या कहलाता है, अपवर्तन। और वो जब जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो वो क्या, उसकी जो दिशा है वो थोड़ी सी मुड़ जाती है, उसी को हम क्या कहते हैं, प्रकाश का अपवर्तन, ठीक है। चलो तो भैया अपवर्तन, जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वो अपने पथ से विचलित हो जाती है, इस घटना को क्या कहते हैं हम, प्रकाश का परावर्तन। और आपको क्या करना है, यहाँ पे एक डायग्राम बनाना है मेरे बच्चों। ये क्या हो गई भाई, आपतित किरण, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगी, अपवर्तित किरण। अब हम यहाँ पे दोनों पे क्या खींचेंगे, अब एक अभिलंब, ठीक है। ये क्या हो गई, आपतित, ये क्या हो गई अब अपवर्तित, है ना, वापस नहीं जा रही है भाई, वो क्या हो रही है, मुड़ जा रही है। तो ये क्या हो गई, अपवर्तित। और ये क्या हो गया हमारा अभिलंब, ठीक है। तो यही क्या है हमारा अपवर्तन, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती तो अपने पथ से विचलित हो जाती, विचलित हो जाना की घटना को ही क्या कहते हैं हम, अपवर्तन। अब आपको इसके नियम लिखने, ठीक है। तो चलो पहला क्या है भाई, पहले तो ये समझ ले सघन माध्यम और विरल माध्यम, ठीक है। ये कांच का एक टुकड़ा है, कांच है ना, कांच का एक क्या है, बक्सा है, समझ लीजिए। हम लोग जब एक्सपेरिमेंट करते हैं तो देखते हैं ना, कांच का एक वो मिला रहता है हमें, ठीक है। तो ये क्या हमारा, इसके कण पास पास होते हैं तो कांच क्या है, सघन माध्यम है, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, सघन माध्यम, और ये इधर क्या है, वायु है, ठीक है। तो ये हमारा अभिलंब, तो जब यहां से कोई किरण आएगी इस पर टकराई तो ये क्या हो गया, अभिलंब की ओर झुक जाएगी। तो जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में आती तो क्या होती है, वो अभिलंब की ओर झुक जाती है। वहीं अगर प्रकाश की किरण कांच से ये कांच है, अगर इस कांच से वो सघन से क्या हो रही है, विरल पे जाएगी बच्चों, तो क्या होगा, वो अभिलंब से दूर हटेगी। तो अगर आपको प्रश्न आता है प्रकाश क्या, प्रकाश किरण में क्या विचलन होता है जब वो सघन से विरल या विरल से सघन में जाती है, तो जब विरल से सघन में आएगी तो क्या होगा, वो अभिलंब की ओर झुकेगी। अगर सघन से विरल जाएगी तो अभिलंब से दूर हटेगी, ठीक है। तो आपको ये बताना है, ठीक है, लिखना है सघन से विरल दूर हटेगी, विरल से सघन अभिलंब की ओर झुकेगी, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों का एंगल सेम नहीं हो सकते। आपतित कोण और परावर्तन कोण कहाँ पे सेम होते हैं, परावर्तन के नियम में। यहाँ पे क्या है, एक आई एंगल बनेगा और एक are, incident ray और रिफ्लेक्टेड, रिफ्लेक्टेड वहां था, ये रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। आपतन क्या होता है, रिफ्रैक्शन, परावर्तन क्या होता है, रिफ्लेक्शन, ये रिफ्रैक्शन होता है, ठीक है। तो चलो, तो नियम की बात की जाए तो पहला नियम क्या होता है भाई हमारा, ये हो गया कांच का टुकड़ा, अभिलंब, परावर्त, अपर, किरण आपतित हुई, ये क्या हो गई, तो यहाँ पे क्या होता है, आपतन, आपतित किरण, अपवर्तित किरण, और जहां पे आपतन हो रहा है उस पर अभिलंब, आपतन बिंदु पर अभिलंब, तीनों क्या है, एक ही सतह पर है, ठीक है। दूसरा होता है एंगल आई, और ये हमारा एंगल आई और angle R, sine of angle I is equal to sine of angle R, यहाँ पे नहीं होगा, क्या होगा, इन दोनों का मान कांस्टेंट होता है, स्थिरांक, ठीक है। चलो नियम देखो, आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा दोनों माध्यम के पृथक करने वाले पृष्ठ के आपतन बिंदु पर अभिलंब सभी एक ही तल में होते हैं। देखा ना, आपतन कोण पर अपवर्तन कोण और अब इस पर अभिलंब तीनों क्या है, एक ही बिंदु पर है, ठीक है। प्रकाश के किसी निश्चित रंग और निश्चित माध्यमों के युग्म के लिए आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या, मतलब sine of I equal to upon sine of R क्या होता है, स्थिर होता है। दोनों का अनुपात क्या होता है, स्थिर होता है। इसी को क्या कहते हैं हम, स्थिरांक, और स्थिरांक को क्या कहा जाता है भाई, म्यू, अपवर्तनांक, ठीक है। और इसी को क्या कहते हैं हम, स्नेल का अपवर्तन का नियम, ठीक है। यदि आई आपतन कोण और अपवर्तन कोण हो तो sine I upon sine R is equal to स्थिरांक, आपको इतना लिखना होगा, ठीक है। इस स्थिरांक के मान को दूसरे माध्यम का पहले माध्यम के सापेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं, ठीक है। यह स्नेल का नियम कहलाता है। अगर आपको क्वेश्चन दिए दिया जाए कि स्नेल का नियम क्या है, तो आप क्या कहेंगे, दिए गए माध्यम के लिए अपवर्तन कोण का अपवर्तन कोण की ज्या और परावर्तन कोण की ज्या का मान हमेशा स्थिर होता है। इसी नियम को क्या कहते हैं हम? स्नेल का नियम। और आपको क्या लिख देना है? Sine I upon sine R is equal to स्थिरांक। और इसी स्थिरांक को क्या कहते हैं हम? अपवर्तनांक। अपवर्तनांक बोले तो म्यू, ठीक है, यही है आपका अपवर्तनांक, ठीक है। इतना समझे। अब परावर्तन के नियम, अपवर्तन के नियम बच्चों करके जाना, दो तीन मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे, दो ये यहीं से आएंगे, ठीक है। चलो अपवर्त अब हमने क्या कहा था? अपवर्तनांक, है ना। तो ये क्या था भाई? ये क्या होता है? प्रकाश का एक, प्रकाश की चाल एक माध्यम में और प्रकाश की चाल दूसरे माध्यम में, ठीक है। तो ये क्या होगा भाई? प्रकाश की चाल माध्यम एक, माध्यम दो, और सापेक्ष क्या होगा? हमेशा एक का, तो क्या कहेंगे? दो, एक के सापेक्ष में दूसरा, जैसे एयर सापेक्ष ग्लास। तो क्या हम लोग हमेशा क्या निकालेंगे? इसी का। और क्या होगा ये एयर एयर ग्लासेस, क्या ग्लास का सापेक्ष आ, किसके हो गया? हमारा वायु के, तो इसी का उल्टा क्या होगा? वायु का ग्लास के सापेक्ष। तो इसमें संबंध क्या होता है भाई? इनका मान सदा एक आता है, ठीक है। चलो अपवर्तनांक क्या है देखते हैं। तो अपवर्तनांक क्या है भाई? किसी एक माध्यम में प्रकाश की चाल बटे दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात को ही क्या कहते हैं हम? अपवर्तनांक कहते हैं, ठीक है। तो क्या है देखो, प्रकाश की चाल वायु में अलग होगी और निर्वात में अलग होगी, ठीक है। तो सबसे ज्यादा कहाँ पे थी? निर्वात और या तो वायु में। तो जब प्रकाश क्या है एक माध्यम से दूसरे माध्यम में आती है तो अपने क्या है वो अपने पथ से विचलित होती है, तो यही विचलन क्या कहलाता है? अपवर्तन, ठीक है। तो इनके जो मान होते हैं प्रकाश की चाल एक माध्यम में अपॉन प्रकाश की चाल दूसरे माध्यम में, इसी को हम क्या कहते हैं? अपवर्तनांक। लेकिन जब प्रकाश की प्रकाश जो है निर्वात से किसी अन्य माध्यम में आती है तो उसे हम क्या कहते हैं? परम अपवर्तनांक। क्या बोलते हैं? परम अपवर्तनांक। अगर आपको क्वेश्चन दे दिया जाए तो परम अपवर्तनांक क्या है, तो आप क्या बताएंगे? प्रकाश का वायु से दूसरे माध्यम में आना क्या कहलाता है? परम अपवर्तनांक कहलाता है, ठीक है। अगर इसकी मात्रा की बात की जाए तो ये यूनिटलेस है, इसकी कोई मात्रा नहीं होती है, मात्रक नहीं होता है। और सूत्र की बात की जाए तो आप क्या कहेंगे? एक प्रकाश की चाल एक माध्यम में और बटे प्रकाश की चाल दूसरे माध्यम में, ठीक है। सापेक्षिक अपवर्तनांक क्या होगा? पहले माध्यम में प्रकाश की चाल एवं दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात को क्या कहते हैं? हम लोग सापेक्षिक अपवर्तनांक कहते हैं, ठीक है। वहीं निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या होगा? प्रकाश के आ, प्रकाश की चाल वायु बटे प्रकाश की चाल दूसरे माध्यम में, ठीक है। It means जब प्रकाश वायु से किसी अन्य माध्यम में आती है तो उसको हम क्या कहते हैं? निरपेक्ष अपवर्तनांक। और अगर एक माध्यम से दूसरे माध्यम में आ रही है तो उसे क्या कहते हैं? सापेक्षिक अपवर्तनांक। जैसे वन म्यू टू मतलब प्रकाश की चाल माध्यम एक, प्रकाश की चाल दो। वहीं अगर कोई भी वो किसी मीडियम में प्रका वायु में प्रकाश की वायु में प्रकाश की चाल बटे माध्यम में प्रकाश की चाल, इसे क्या कहते हैं हम? निरपेक्ष। सापेक्षिक क्या होता है? प्रकाश प्रकाश की चाल एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब आती है तो उसके अनुपात को क्या कहते हैं हम लोग? सापेक्षिक अपवर्तनांक। ठीक है, चलो क्वेश्चन देखते हैं। यदि पानी का परा परा मतलब निरपेक्ष मतलब क्या हो रही है, वो किससे आ रही है? वायु से पानी में आ रही है। ठीक है, अपवर्तनांक चार बट्टे तीन है तो पानी में प्रकाश की चाल ज्ञात कीजिए। ठीक है, मतलब क्या है, हमें अपवर्तनांक निरपेक्ष अपवर्तनांक है, क्या होगा भाई? वायु में प्रकाश की चाल डिवाइडेड बाई पानी में प्रकाश की चाल। ठीक है, अपवर्तनांक कितना दिया है भाई? चार बट्टे तीन, और हम जानते हैं कि वायु में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तीन गुणी दस की घात आठ। ठीक है, पानी में क्या है, हमने x मान लिया, तो x is equal to क्या हो जाएगा? Three into ten to the power eight into four sorry into three divided by four, नौ बट्टे चार दस की घात आठ। ठीक है, दो two point two five into ten to the power eight metre per second, क्योंकि चाल किस में निकालते हैं? मीटर की पर सेकेंड में। तो आप क्या लिखेंगे? पानी में प्रकाश की चाल कितनी है? दो दशमलव दो पांच दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो इस तरीके से आपको क्या है क्वेश्चन, तो इसमें आपको पहले क्या बताना होगा, दिया है क्या है, पानी पानी का पराम अपवर्तनांक चार बट्टे तीन, हमें ज्ञात है वायु का प्र, प्रकाश की चाल वायु में तीन गुणी दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अतः अपवर्तनांक के सूत्र से निरपेक्ष अपवर्तनांक के सूत्र से वायु में प्रकाश की चाल बट्टे पानी में प्रकाश की चाल, फिर आप वैल्यू पुट करेंगे तो फिर निकालेंगे, फिर लास्ट लाइन क्या लिखेंगे, पानी में वायु प्रकाश की चाल दो गुणी दो दशमलव दो पांच दस की घात आठ मीटर पर सेकंड होगी। ठीक है, इस तरीके से क्या है आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ठीक है, चलो अगला देखते हैं। प्रकाश में प्रकाश से वायु में वन पॉइंट फाइव अपवर्तनांक की कांच की प्लेट में प्रवेश करती है, कांच में कितनी चाल है। ठीक है, अब वही सेम है, क्या है, एयर टू ग्लास, तो speed of light in air क्या है हमारा भाई, तीन गुणी दस की घात आठ।
किसमें निकालनी है, ग्लास में निकालनी है, ठीक है। अपवर्तनांक कितना दिया है, वन पॉइंट फाइव। जी को इधर ले चलो, तीन गुणी दस की घात आठ बटे वन पॉइंट फाइव, दो गुणी दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो क्या हुआ भाई, प्रकाश की चाल कांच में कितनी होगी, दो गुणी दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको क्या है, ये तीन मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे तो आपको यही न्यूमेरिकल दिए जाएंगे, ठीक है। तो आपको अपवर्तनांक का सूत्र पता होना चाहिए और प्रकाश की चाल सिर्फ वायु में याद कर लो, तीन गुणी दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, तो बाकी क्वेश्चन आपके क्या है, इजिली बन जाएंगे, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, अपवर्तन की घटना के दैनिक जीवन में कोई दो उदाहरण बताइए। तो बताइए भाई क्या होता है, पानी के क्या होता है, कभी कभी हम लोग देखते हैं ना, सिक्का हम लोग डालते हैं किसी बीकर में कुछ काम, तो वो ऊपर दिखाई देता है, ये हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, आपको क्या इसके उदाहरण देख बनाने हैं, ठीक। क्रांतिक कोण, ठीक है। देखो अपवर्तन का हम नियम पढ़े थे, ये था, क्या हो रहा था भाई, जब विरल से सघन में आता तो क्या होता है, ये अभिलंब की ओर जाता है, लेकिन जब सघन से विरल जाता है तो दूर हटता है, ठीक है। तो एक ऐसा मान आता है जिसमें ये सघन से ऐसा जाएगा, है ना, तो ये क्या हो जाएगा, नब्बे डिग्री। देखो इतने में गया, दूर हटा, फिर थोड़ा सा हमने क्या किया, इसको बढ़ाया, ये फिर ऐसे गया। एक मान ऐसा आएगा कि यहां से जा रहा है तो ये परावर्तन ऐसा होगा। तो जिस कोण के मान के लिए परावर अपवर्तन नब्बे डिग्री होता है उसे हम क्या कहते हैं, क्रांतिक कोण। तो आप क्या लिखेंगे, जिस कोण के मान के लिए अपवर्तन कोण का मान नब्बे होता है उस कोण को हम क्या अपवर्तन की घटना में क्या कहते हैं, क्रांतिक कोण। और ये कैसा होना चाहिए भाई, जो किरण है वो क्या सघन से किसमें जानी चाहिए, हमेशा विरल में, तभी होगा। विरल से सघन में आएगा तो नहीं, विरल सघन में आएगा तो ये पास हटते जाएगा, क्या है, इसको दूर हटना चाहिए। तो आप परिभाषा क्या लिखेंगे, जब भी कोई किसी माध्यम में, जब कोई प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम जाती है तो उस कोण के मान के लिए जब अपवर्तन कोण का मान नब्बे अंश हो जाता है तो उस कोण को हम क्या कहते हैं, क्रांतिक कोण कहते हैं, ठीक है। ये आपका तीन मार्क्स में आ सकता है, तीन मार्क्स में आएगा तो आपको क्या करना है, इसका चित्र बना, डेफिनेशन लिख देना है और इसका क्या करना है, डायग्राम बना देना, ठीक है। तो देखो क्रांतिक कोण सघन माध्यम से आपतन कोण का वह मान है जिसके लिए विरल माध्यम से में अपवर्तन कोण का मान नब्बे अंश होता है, ठीक है। और आपको क्या करना है, यहाँ पे डायग्राम बना देना है। एक बताना है भाई जब सघन से विरल में जा रहा है तो क्या आता है, दूर हटता है, तो एक ऐसा बताना है भाई कि ये गया और क्या हो गया, ये अपवर्तन कोण का नब्बे। और आपको ये बताना है भाई ये क्या होगा हमारा आपतित, ये क्या होगा अपवर्तित, ये सब लिखना होगा। ये क्या है अभिलंब, आपतित कोण, परावर्तन कोण, ये सब चीजें लिखोगे तब आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, है ना। ऐसा नहीं कि डायग्राम बना के नहीं छोड़ना, पूरा डायग्राम का एक एक चीज को आपको बताना है, तब कहीं जाके तीन मार्क्स मिलेंगे आपको, ठीक है। चलो अब हम अपने पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे आते हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है, देखो जैसे ये आपका क्या हुआ, आपका हमारा एक कांच का माध्यम है, है ना, तो ये हमारा अभिलंब हो गया। अब ये क्या था, किसी प्रकाश की किरण निकली, दूर हटी, ठीक है। एक मान ऐसा आया जब क्या है, प्रकाश की किरण गई नब्बे डिग्री हो गई। अब इससे भी और, जैसे ये सत्तर है, ठीक है, अब क्या हो गया भाई, ये पचहत्तर हो गया, तो ये तो सत्तर पे ही इसमें मुड़ जाए। अब क्या होगा, पचहत्तर हो गया तो ये क्या हो गई, अब ये इधर वापस आ जाएगी, ठीक है। तो यही क्या होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। जैसे देखो ये क्या है, प्रकाश की किरण यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से क्या हो रही है, एक ही माध्यम में घूम रही है, इसी को क्या कहते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन। इसके डेफिनेशन को देखो, जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करे तथा उसका आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक हो जाए तो प्रकाश क्या है उसी माध्यम में आंतरिक रूप से परावर्तित हो जाती है, इसे ही क्या कहते हैं हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है। क्या है, जब सघन से विरल में जाती है है ना, तो क्या दूर हटती है, लेकिन ऐसा मान आए कि उसका क्रांतिक कोण से अधिक हो जाए तो ये ऐसे जाएगी और वापस आ जाएगी। ये क्या हो गया ना हमारा आपतन अपवर्तन, तो क्या है ये सेम माध्यम में क्या है वापस आ रही है, तो इसी को क्या कहते हैं हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है। तो आपको पूर्ण आंतरिक परावर्तन आएगा दो से तीन मार्क्स में, आपको डेफिनेशन बता देना है। एक बार सघन से विरल में जा रहा है तो क्या दूर हटता है ये बता देना है, उसके बाद ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है इसको बता देना है, ठीक है। इतना लिखोगे तीन मार्क्स आपको मिलेंगे, ठीक है। अपवर्तन के क्या है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन का कोई उदाहरण दे देना है, इसके बाद क्या है ये आपका आंसर ठीक हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है बच्चे। तो आज के चैप्टर में हमने क्या देखा, परावर्तन, अपवर्तन, क्रांतिक कोण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है। ये क्या है आपके अध्याय ग्यारह समतल सतह से परावर्तन के नियम थे अपवर्तन, ठीक है। तो इसी के चैप्टर को जब आगे करेंगे तो हम कुछ न्यूमेरिकल्स और सॉल्व करेंगे और कुछ उदाहरण को देखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम क्या है, इसके बाद क्या है अपने जो गोली दर्पण और लेंस को जाएंगे, ठीक है। तो जब आप इस कॉन्सेप्ट को समझ जाओगे तो आपके क्या है दोनों चैप्टर्स क्या है ईजी हो जाएंगे, ठीक है बच्चों। तो अपनी तैयारी अच्छे से करते रहो। और जैसे कि मैंने शुरू में चार्ट दिया था वो बहुत है कि सबके बारे में दो दो लाइन लिखनी है, है ना। तो क्या है आपको दो दो लाइन में ही खत्म करना है।
क्रांतिक कोण क्या है, जब क्या है ऐसा आपतन कोण जिसमें क्या है अपवर्तन कोण का मान नब्बे हो। पूर्ण आंतरिक परावर्तन एक ही माध्यम में वापस आ जाना। ये सब चीजें क्या दो दो लाइन में आपको लिखनी है। आप परावर्तन के नियम और अपवर्तन के नियम इसको बहुत अच्छे से करना है, ठीक है। इसमें से एक ना एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट है कि आता ही है, ठीक है। तो बच्चों अपनी तैयारी अच्छे से करते रहो। अगले चैप्टर में हम क्या है इसके न्यूमेरिकल्स और उसके बाद सीधा क्या है दर्पण पे जाएंगे, ठीक है। तो हम क्या है ये दोनों चैप्टर को क्या है एक साथ लेते हुए चलेंगे, ठीक है। तो बच्चों अपनी तैयारी करते रहिए, बेस्ट ऑफ लक।